कॉंग्रेस पाल्टी के बरिष्ट नेता, पूर अध्यक्स राहूल गांधे का बयान, अत्यन्त ही और मर्यादित, बच्पाना और राष्ट बिरोधी तत्तों को प्रेवित करने वाला पंतराश्टे स्थर पर भारत और भारत की बहतुर सेना को अपमानित करने वाला है, हम उनके इस पयान की निंदा करते हैं, ये बड़ास्तर है कि जब फुरी दुनिया और फुरातेस इस बात को कह रहा है, कि भारत के बहतुर जवानों ने उस पैटियों के किर्टियों को जहां नाकाम किया, वही साथ ही साथ, भारत के और बहतुर जवानों के सौरे और प्राकर्मों का सम्मान करनी की बजाए, उन्हें कड़गरे में खड़ा करना, मुझे लगता है कि यह कोई भी भागते स्वीकार नहीं करेगा, और यह पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले डोकलाम में भी जब गुस्ताइट हुई थी, उस समय भी भारत के जवानों के सौरे और प्राकर्म का सम्मान करनी की वजाए, उस समय भी कॉंग्रेस पार्टी और सिराहुल गांधी का इच्छरितर जग जाहिर था, वे चीनी दोतावास के साथ मिल करके, भारत विरोधी कृप्टियों को प्रस्रे दे रहे थे, अप्यंतर सर्मनाग है, उनका वयान अप्यंतर निंदनिया है, जब भी देश के सामने कोई च्छोधी आदी है, कोई संकट आता है, इनका इच्छरितर वरादेश इसी रुप में देखता है, कि भारत को कढ़ेरे में पढ़ा करते हैं, भारत के बातुर जवानों के सौरे रटाकरों पर उगली उठाते हैं, हम कॉंग्रेस और राहूर नाधी के इस सोच की निंदा करते हैं, और उन से ये मान करते हैं कि वहाँ देश की और देश की चंता से देश के बाहतुर जवानों से माभी मांगे, और देश को ये बार बार कड़े में खड़ा करनी की अपनी बचकाना और वर्याधित आचण से वहाँ मुझे लगता है कि इनको बचना चेकी.